Hello guys, welcome to my channel the sun tarot seven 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 seven. Hope you all are fine and enjoying your life. So मैं हूँ आप सबकी tarot reader Tanuja और आज मैं देखने वाली हूँ कि आप जो है अगर रिलेशनशिप में हो, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, ठीक है, अब जो है बिल्कुल आप लास्ट स्टेप पे आ चुके हो, अब आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या होगा लाइफ में। तो टॉपिक ये है कि आप लोग ये एक हो पाओगे या नहीं, आप लोगों की रीयूनियन हो पाएगी या नहीं, या फिर आप लोगों का एक साथ फ्यूचर है भी या नहीं। ओके, तो ये चीज़ हम देखेंगे, ठीक है। तो आज जो है सारा जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगा, क्लियर होगा। और जनरल रीडिंग तो हो सकता है सभी से ना मैच करे और बहुत सारी चीज़ें मैच भी कर सकती है बहुत, तो बस जनरल रीडिंग सोच कर चले, बिल्कुल पॉजिटिव होकर देखना है, देखते वक्त अपने पर्सन को याद में रखना है, ठीक है। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बिना टाइम गंवाए हुए हम रीडिंग देखते हैं, ठीक है। अगर आप पर्सनल रीडिंग मुझसे चाहते हो तो आप स्क्रीन पे देख सकते हो, ठीक है। मैंने अपना Gmail और insta आईडी दे रखा है। सो हम देख लेंगे, अच्छे से डिटेल में देखेंगे कि क्या आपके ओके क्या आपके पर्सन के साथ आपकी रीयूनियन हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, ठीक है। तो ये सारे कार्ड्स जो है हम ले ही लेते हैं, ठीक है। ऑल राइट, और क्या सिचुएशन है, कैसा सिचुएशन है जो कि ये सारी चीज़ें हो रखी है, ठीक है। ऑल राइट, ये हम देखेंगे कि आप लोग जो है आप लोगों को साथ में रहना चाहिए या फिर मूव ऑन कर जाना चाहिए, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें हम देख लेते हैं, कार्ड्स हम पहले ले लेते हैं अच्छे से, फिर देख लेंगे। ओके, एक लास्ट कार्ड हम लेंगे इसके थ्रू। सो दो कार्ड्स आए हैं वो हम ले लेते हैं। Okay, so my dear friends, यहाँ मैंने आपके सारे कार्ड्स ले लिए हैं, ठीक है। रीडिंग शुरू करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ कि कोई भी जेंडर वाले आप देख सकते हो, ठीक है। जेंडरलेस है, timeless रीडिंग है, कभी भी आपके सामने आएगी तो ये आपके लिए वैलिड होगी, उस वक्त के लिए वैलिड होगी और बहुत सारे इन्फॉर्मेशन आपको देकर जाएगी ही, ठीक है। सो यहाँ पे जो पहला कार्ड है आपका रिलीज़, इससे ये पता चल रहा है कि दोनों ही, आप दोनों जो पार्टनर हो, काफ़ी ज़्यादा निगेटिविटी अपने मन में बैठाकर चल रहे हो, अपने दिमाग में इतनी ज़्यादा निगेटिविटी बैठा लिए हो एक दूसरे के प्रति, ठीक है। बहुत ज़्यादा यहाँ पे निगेटिविटी दिखाई दे रही है मुझे, ठीक है। प्यार तो बहुत है दोनों में ही, दोनों एक दूसरे के साथ रहना चाहते हो, ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, लेकिन ज़्यादा यहाँ पे निगेटिविटी दिखाई दे रही है। ओके, सो कैसे ये निगेटिविटी दूर की जाए, और इतना ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग दिखाई दे रहा है कि आप लोग एक नहीं हो पा रहे हो। यहाँ पे सबसे अच्छी बात तो मैं लेकिन ये बताना चाहती हूँ कि ठीक है आप लोग अलग हो, बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, लेकिन हाँ आपके पर्सन की तरफ से भी बहुत प्यार है और आपकी तरफ से भी बहुत प्यार है। आपके पर्सन भी इंतज़ार कर रहे हैं जिस तरह से आप इंतज़ार कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं बताऊँ सिंपल वर्ड में कि आप लोगों की जो है रीयूनियन होगी या नहीं होगी, या फिर फ्यूचर हो सकता है या नहीं, तो डेफिनेटली यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप दोनों सोलमेट हैं एक दूसरे के लिए, आप दोनों एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से रख सकते हो, ठीक है। आप लोग एक साथ हो सकते हो, रीयूनियन होते हुए भी मुझे यहाँ दिखाई पड़ रहा है। लेकिन उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यहाँ पे जो आपका कार्ड आया है वो टेक the lead का कार्ड आया है। It means आपको जो है अगर आप चाहते हो कि आपका रिलेशनशिप अच्छा बने, सुंदर बने, हार्मोनियस बने, शांति रहे उस रिलेशनशिप में, तो आपको है जो एक्शन लेना होगा, ठीक है। तो जिस तरह से मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है दोनों के पास प्यार है, दोनों ही प्यार करते हो, लेकिन कोई भी एक्शन लेने के लिए रेडी नहीं हो, ठीक है। यहाँ पे ऐसा दिख रहा है कि आपके पर्सन आपका वेट करते रहते हैं, बस सपना देखते रहते हैं कि ये पर्सन मेरे पास आ जाए और मुझसे बात कर ले, ठीक है। सो, इनके दिमाग में साथ साथ ये भी चलता है और आपके दोनों का सिमिलर ही है, ठीक है, दोनों का सिमिलर फीलिंग्स है, that's why दोनों एक दूसरे के अलग अलग हो, दूर हो। अगर आपका फीलिंग ऐसा होता है कि uh, नहीं मुझे उसके पास जाके उसको मना लेना चाहिए, तो शायद आप गए होते और आप लोग एक साथ हुए होते, ठीक है। लेकिन बहुत लोग जो है सेपरेटेड हो अभी भी, इसलिए क्योंकि दोनों की जो सिमिलैरिटी दिखाई दे रही है फीलिंग में कि मुझे नहीं जाना है, और बस बैठ के अकेले में सोचते रहते हो कि वो पर्सन आ जाएंगे, कोई डिसीजन नहीं लेना है। तो यहाँ पे डिसीजन का कार्ड आया है, आप देख सकते हो कि आप जो सपना देख रहे हो उसको पूरा करने के लिए आपको जो है यहाँ पे डेफिनेटली एक्शन लेना होगा और वो एक्शन बहुत डिफरेंट होगा, अच्छा होगा। देखो यहाँ पे देख रहे हो दोनों सिमिलर दिख रहा है। सो यहाँ पे एक हार्ट चक्र आया है आपका जो कि काफ़ी ज़्यादा इम्बैलेंस है और यही इम्बैलेंस होने की वजह से आपका जो है रिलेशनशिप अच्छा नहीं चल रहा है। सबसे बड़ा यहाँ यहाँ पे यही रीज़न है कि आपके लाइफ में सब कुछ है, प्यार है, एक दूसरे से प्यार करते हो, सोलमेट हो, फिर किस चीज़ की कमी है? तो डेफिनेटली यहाँ कमी ये है कि आपका जो हार्ट चक्र है वो काफ़ी ज़्यादा इम्बैलेंस है, ठीक है। और आपने ही इसको इम्बैलेंस बनाया है तो आप ही जो है इस चीज़ को बैलेंस पे भी ला सकते हो। इसके लिए मैं आपको बता दूंगी रेमेडी किस तरह से आपको इस चीज़ को बैलेंस में लाना है, ठीक है। बस थोड़ा सा विजुअलाइजेशन करना है, इसको हम मैनिफेस्टेशन भी कह सकते हैं, ठीक है, या मेडिटेशन भी कह सकते हैं, उसी का एक पार्ट है। बस पाँच मिनट दो मिनट बैठ के आपको क्या करना है, जो आपका हार्ट होता है, हार्ट चक्र होता कहाँ है, ठीक है। तो हार्ट चक्र जो हमारा हार्ट होता है उसके जस्ट पैरेलल होता है और ये चक्र जो है हमारे किस किस से रिलेटेड होता है, तो हमारे माइंड बॉडी सोल से रिलेटेड होता है। ये हमारे माइंड बॉडी सोल को बैलेंस में रखता है, ठीक है। और प्यार को, कंपैशन को, जो हार्मोनियस रिलेशनशिप होती है उसको बैलेंस रखता है, हीलिंग लाता है हमारे बीच। तो जब तक आपका जो ये हार्ट चक्र बैलेंस नहीं होगा, आप आप बैलेंस में नहीं आओगे, ना ही आपका प्यार रिलेशनशिप बैलेंस में रहेगा, ठीक है। सिर्फ प्यार करने से नहीं होता है, बहुत सारी चीज़ें होती है जिस पे हमें फोकस करना चाहिए। हो सकता है बहुत सारे लोगों को चक्र के बारे में पता भी नहीं हो, तो मैं एक बार सारे चक्र पे डिस्कस कर दूंगी, वीडियो बनाऊंगी। अगर आप चाहते हो तो लिखना कमेंट में, तभी मैं बनाऊंगी, ठीक है। नहीं तो फिर शायद नहीं देखोगे आप लोग, तो फिर वेस्ट हो जाएगा वो ना। तो बस मैं ये बताना चाहती हूँ कि जो हार्ट चक्र है वो आपको एक्टिवेट करना है और उसको अच्छा करना है, बैलेंस में लाना है। तो ऐसा आपको फील करना होगा जो आपका हार्ट है उससे ब्लू एंड ग्रीन कलर का वेव निकल रहा है। जब आप लेटे हुए रहोगे उस वक्त भी फील कर सकते हो, बिल्कुल एग्जैक्टली आप यहाँ पे देख रहे हो इस तरह का ये जो आपका हार्ट है वहाँ से जो है वेव निकल रहा है, आपको बिल्कुल ऐसा फील करना है। और ये जो वेव है वो यूनिवर्स में जा रहा है, ठीक है। आपको ऐसा थोड़ा एक्सरसाइज करना है, इसे एक्सरसाइज कह सकते हैं, रेमेडी कह सकते हैं। और आपको ये फील करना है जब ये वेव जो है आपके हार्ट से निकलता है, ग्रीन ब्लू वेव, तो आपको बहुत ज़्यादा इंजॉयमेंट फील हो रहा है, अच्छा फील हो रहा है, शांति फील हो रहा है और आपकी हीलिंग हो रही है। बिल्कुल एग्जैक्टली इसी तरह यहाँ पे आप देख सकते हो। तो हीलिंग का कार्ड आया, it means definitely आप लोगों के रिलेशनशिप में हीलिंग होगी। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ और दिखाई दे रहा है कि आप लोगों को एफर्ट लगाना पड़ेगा। हो सकता है आप लोगों को इंतज़ार भी करना पड़ जाए लंबे समय तक, लेकिन रिब्यूल्ड का कार्ड आया है, it means सब कुछ ठीक होते हुए भी यहाँ पे मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। साथ साथ विन एंड लूज का कार्ड आया है, तो इससे ये पता चलता है कि आपके एक्शन पे ही आपका सारा कुछ डिपेंड करता है। अगर आप जीतना चाहते हो तो आपका एफर्ट बहुत हाई होगा, हार्ड होगा। अगर छोड़ना चाहते हो, लूज़ करना चाहते हो, वो आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है वो पर्सन, ठीक है, वो रिलेशनशिप, तो आप उसको बस ऐसे ही जाने दोगे। डेफिनेटली अगर आपके लिए वो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है तो आपके उस चीज़ के लिए एफर्ट लगाओगे ना, ठीक है। अगर वो चीज़ इंपॉर्टेंट है ही नहीं तो क्यों एफर्ट लगाओगे, उसको जाने दोगे। लेकिन यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि आप लोगों का जो एफर्ट है वो काफ़ी ज़्यादा डेडिकेटेड एफर्ट है, ठीक है। पूरे दिल से डेडिकेशन के साथ आप लोग एफर्ट लगाए हो, इस तरह का रिलेशनशिप बना है, प्यार है। सो, इसलिए मैंने आपको सजेस्ट किया कि आप लोग जो है अच्छे से एक्शन लो, ठीक है, अपने एफर्ट लगाओ, थोड़ा वेट कर सकते हो, वेट करना पड़ेगा आप लोगों को, और साथ साथ एक्शन भी लेना पड़ेगा। अगर आपके बीच में ईगो का प्रॉब्लम है तो उस ईगो को जाने दीजिए, जब तक इस ईगो को ख़त्म नहीं करेंगे आप है जो आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। अपने निगेटिविटी को आपको रिलीज़ करना है, और ये निगेटिविटी आप जब हर चक्र को बैलेंस करने की प्रैक्टिस करोगे ना, तो उस वक्त ये भी फील करना कि आपके दिल दिमाग से जो भी निगेटिव निगेटिविटी है वो भी सारी चीज़ें ये वेव के साथ निकलती जा रही है, ठीक है, और वैनिश होती जा रही है, गायब होती जा रही है, ठीक है। या फिर ऐसा भी इमेजिन कर सकते हो वो positivity में चेंज होते जा रही है, ठीक है। सो ये बस आपका सोच है, दिमाग है, जो आप अच्छे से सोचोगे तो सब कुछ अच्छा हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे हो रिब्यूल्ड का कार्ड आप देख रहे हो, लीड का कार्ड देख रहे हो, सब कुछ अच्छा होते भी हुए भी यहाँ पे दिखाई दे रहा है, रियूनियन होते हुए दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देख रहे हो रिब्यूल्ड रियूनियन होते हुए दिखाई दे रही है आप लोगों का रिलेशनशिप। फिर लव का कार्ड है, it means definitely कि आप लोग सोलमेट हो और एक साथ होते हुए भी दिखाई पड़ रहे हो, ठीक है। सो हम और कार्ड्स के थ्रू समझते हैं कि क्या कुछ मैसेजेस आ रहे हैं आपके लिए। सो हम यहाँ पे एनर्जी ऑरिकल कार्ड्स के थ्रू देखेंगे कि एंजल क्या कहना चाहते हैं आपके रिलेशनशिप के लिए, कि आप लोग एक हो पाओगे या नहीं। इन सारे कार्ड के थ्रू तो ये पता चला कि हाँ डेफिनेटली आपके पर्सन जो है डे ड्रीम करते हैं, आपके बारे में सोचा करते हैं, आपके साथ वापस से आना चाहते हैं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जैसे उनको रोकती है, वो आगे नहीं बढ़ना चाहते, रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना नहीं चाहते हैं, इसलिए चीज़ों से आग, आगे नहीं बढ़ रहे, ठीक है। लेकिन हो सकता है काफ़ी जल्दी आपके पर्सन में मेच्योरिटी भी आएगी। जिस तरह इस पर्सन का हार्ट चक्र हील हो जाएगा, बैलेंस हो जाएगा, तो इस पर्सन में मेच्योरिटी भी दिखाई दे रही है, हीलिंग होते हुए दिखाई दे रही है। सो ये पर्सन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने को भी रेडी होंगे और एक्शन लेने को भी रेडी होंगे। तो सिमिलर सिमिलर है आपका भी जो है फीलिंग बिल्कुल इसी तरह है। आप भी कोई एक्शन नहीं लेना चाहते, रिस्पॉन्सिबिलिटी एफर्ट नहीं डालना चाहते। सो जब तक नहीं करोगे कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। देखते हैं। Okay, woman holding a heart, so definitely ये जो है यस का कार्ड है, बहुत ज़्यादा बहुत सारे लोगों से ये मैच कर सकता है। वेट, ये जो कार्ड है उससे मैं बताना चाहूँगी कि हो सकता है ये पर्सन जो है फैमिली इशू में फंसे हुए हैं, ठीक है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, that's why जो है ये एक्शन नहीं ले पा रहे अभी, जो है अपने रिलेशनशिप पे ये ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। एक कार्ड यहाँ पे और गिरा है, ये पर्सन जो है एग्रेसिव नेचर के हो चुके हैं, ठीक है। पहले जो है इस पर्सन में एग्रेशन नहीं था, शांत थे, ठीक है, लेकिन अब जो है सिचुएशन के वजह से ये थोड़ा एग्रेसिव दिखाई दे रहे हैं मुझे, ठीक है। और जब कभी ऐसा कोई बात होता है तो वो बहुत ज़्यादा एग्रेशन में आ जाते हैं, ठीक है। The sun, the sun का कार्ड आया है आपके रियूनियन के लिए, ठीक है। डेफिनेटली यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि रियूनियन होगी और सब कुछ अच्छा होगा, प्रॉस्पेरिटी एबंडेंस आपके तरफ आते हुए मुझे दिखाई दे रही है। ओके ओके यहाँ पे है सेवन चक्र आर्क एंजल यूरियल। सो ये एंजल्स जो है आपका साथ देती है, आपके साथ है। बस यहाँ पे एक चीज़ है कि आपको एक्शन ज़रूर लेना होगा, विदाउट एक्शन आप कुछ नहीं कर पाओगे, ठीक है। जब तक आप कॉल करके बात नहीं करोगे अपने पर्सन से कैसे सब कुछ क्लियर होगा डेफिनेटली। तो यहाँ पे कम्युनिटी का कार्ड आया है, इससे ये पता चलता है कि कुछ बड़ा सेलिब्रेशन और अच्छी चीज़ें न्यू बिगनिंग होते हुए दिखाई दे रही है। सो बहुत सारे लोगों से ये बात रेजोनेट कर सकती है कि आपके पर्सन का कॉल आ सकता है, बात आप लोगों की हो सकती है, बिल्कुल एग्जैक्टली इसी तरह है। और क्लियर करते हैं मैसेजेस क्या होगा आगे।
Angels again. Okay, तो बहुत ज़्यादा ऐसा मुझे फील हो रहा है कि हो सकता है आपके पर्सन या फिर आपका जो भी आप देख रहे हो, मेल या फीमेल, फाइनेंशियल स्थिति जो है वो आपकी अच्छी नहीं चल रही है, लेकिन बहुत ही जल्दी ये जो है आपकी फाइनेंशियल स्थिति अच्छी हो जाएगी, फैमिली का जो कंडीशन है अच्छा हो जाएगा, तो डेफिनेटली आपके पर्सन जो है आपकी तरफ ध्यान देने लगेंगे। या फिर ये जो मैसेज है आपके लिए भी हो सकता है, आपकी जो है फाइनेंशियल प्रॉब्लम चल रही है, that's why आप अपने रिलेशनशिप से दूर हो, ध्यान नहीं दे रहे हो। केयरिंग कनेक्शन का कार्ड आया है, बहुत अच्छा है फ्यूचर के लिए, आप लोगों का फ्यूचर साथ हो सकता है, आपके पर्सन से आपकी शादी हो सकती है, ठीक है, बहुत चांसेस है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ आ रहे हैं। स्टॉर्म वार्निंग डेफिनेटली काफ़ी झगड़ा हुआ है और अलग हो, या फिर आगे जो है चांसेस हो सकते हैं जब आप लोग मिलोगे तो डिबेट हो सकती है, अटैचमेंट बहुत ज़्यादा एक दूसरे से अटैच्ड हो, that's why अलग नहीं हो पा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैसेज क्लियर हो रहा है दोनों कार्ड से कि आप जो है आप लोगों के बीच में काफ़ी ज़्यादा झगड़ा हुआ, लेकिन फिर भी आप दोनों बहुत अटैच्ड हो, अलग नहीं हो, ठीक है। That's why caring connection का कार्ड आया है फ्यूचर के लिए। ओके, अप्रिशिएशन, हो सकता है कि फैमिली वाले नहीं मान रहे आप लोगों की शादी के लिए, तो काफ़ी जल्दी मान जाएंगे, अप्रिशिएट करेंगे, आप लोगों को एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। इनडिसीजन, डेफिनेटली आपके जो पर्सन है और आप भी काफ़ी ज़्यादा इनडिसीजन में हो, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या डिसीजन लेना चाहिए आपका, ऐसा ही सिचुएशन मुझे दिखाई पड़ रहा है। ये मैं पहले से कह रही हूँ कि आप लोग जो है डिसीजन नहीं ले पा रहे हो, तो यहाँ पे जो है आपको डिसीजन लेना होगा, ठीक है। अपने हर चक्रों को आपको बैलेंस करना है, जब तक हर चक्र को बैलेंस नहीं करेंगे कुछ नहीं हो सकता। ओके, सो डेफिनेटली आपको मैनिफेस्टेशन या मेडिटेशन करना चाहिए for five minutes, five minutes के लिए भी शुरू करो बिगनर्स के लिए। सो, देखो, door to personal healing and happiness, ठीक है। सो, यहाँ पे डेफिनेटली बहुत अच्छा चीज़ आया, आया है, अच्छे कार्ड्स आए हैं, हीलिंग का कार्ड दो बार आया है, ठीक है। बस आपका हीलिंग तभी होगा जब आपने निगेटिविटी को निकालोगे अपने में से, ठीक है। जाने दोगे अपने पर्सन के बारे में गलत सोचना, बुरा सोचना, वो बंद करो, क्योंकि आपके पर्सन भी जो है काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन से गुजर रहे हैं, ये चीज़ भी दिख रहा है। फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, लेकिन उनका भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा, ठीक है। साथ साथ जो है आप लोगों के लिए बहुत अच्छा कार्ड है वो केयरिंग कनेक्शन का कार्ड, मतलब कि आप लोग एक होते हुए यहाँ दिखाई पड़ रहे हो। दूसरी चीज़, door to personal healing and happiness, मतलब कि आपकी जो अपनी जो भी है प्यार से रिलेटेड जो भी चीज़ें, वो सारी चीज़ों में आपको हीलिंग मिलेगी, साथ साथ हैप्पीनेस भी आ रहा है आपकी तरफ। ओके, सो अब हम देखते हैं कि मरमेड जो है आपके लिए क्या मैसेजेस लेके आ रही है। Okay, so please angel help me, guide me, give accurate message mermaid कि क्या होगा मेरे व्यूअर्स का। ओके, देखते हैं इस कार्ड के थ्रू।
ओके, सो यहाँ पे हीलिंग का कार्ड अगेन आया है, बहुत अच्छी बात है। बहुत ज़्यादा ऐसा दिख रहा है कि आप लोग काफ़ी जल्दी मिलने वाले हो, ठीक है। लेटिंग गो, जितना भी प्रॉब्लम है, जितनी भी निगेटिविटी है, मैं फिर से बोल रही हूँ उसको जाने दो, ठीक है। और एक साथ फिर से नई शुरुआत करो, क्योंकि आप लोग सोलमेट हो, गलतियाँ इंसान से होती हैं तो माफ़ कर सकते हो। अबंडेंस का कार्ड आया है, मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो आप माफ़ कर सकते हो। अबंडेंस का कार्ड आया है, it means आपकी तरफ सब कुछ आते हुए दिखाई दे रहा है। इस पर्सन के साथ ही आपकी ज़िंदगी गुजरेगी, अच्छी होगी काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, सब कुछ होगा इस आपके मैरिड लाइफ में। ओके, यहाँ पे है जेंटलनेस, आपके पर्सन जो है इस बार काफ़ी चेंज होके आएंगे। हो सकता है गुस्सा है तो इस पर्सन में चेंजेस भी आएगी, ट्रांसफॉर्मेशन आएगा, स्पिरिचुअल मैच्योरिटी होते हुए इस पर्सन की दिखाई दे रही है, ठीक है। टर्न अवे, अब आपको जो है अपने पर्सन की तरफ मुड़कर देखना चाहिए, ठीक है, मूव ऑन नहीं करना है, एक बार अपने पर्सन को चांस देकर देखो, यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है आपको, ठीक है। मरमेड ये मैसेजेस दे रही है। और देखते हैं। ओके, सो जो है हो सकता है आपके पर्सन आपके पास आएंगे तो पहले जो है आपकी फ्रेंडशिप होगी इस पर्सन से। ये पर्सन जो है आपके तरफ आके आपसे पहले फ्रेंडशिप करना चाहते हैं, क्योंकि इस पर्सन को भी दुख हुआ है, हो सकता है इस पर्सन से भी आपको बहुत तकलीफ हुई है, हर्ट किया इस पर्सन ने, तो पहले ये पर्सन जो है आपको डायरेक्टली कमिटमेंट तो नहीं देंगे, लेकिन पहले दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे आपकी तरफ। ओके, अवेयरनेस, बहुत सारे लोगों के लिए अवेयरनेस है कि अगर हो सकता है बहुत सारे लोगों के लिए ये टॉक्सिक रिलेशनशिप हो, हो सकता है अपने ज़रूरत के लिए ये पर्सन आ रहे हो, ठीक है। तो इस चीज़ के से भी आपको अवेयर रहना है, बहुत सारे लोगों के लिए हो सकता है, ठीक है। या फिर ये भी अवेयरनेस हो सकता है कि इस बार जो है हर एक कदम को आपको अच्छे से फूक फूक कर रखना है, अच्छे से चलना है, ठीक है, ताकि कोई भी गलती ना हो जाए या फिर बाद में रोना ना पड़े, ठीक है। अपने फीलिंग की कदर भी करना आप लोग सीखो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये मैं आपको बोलना चाहती हूँ, अपने मतलब पार्टनर को खुश रखने के लिए आप जो है खुद को तकलीफ दे रहे हो, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। सेल्फ लव पहले करना सीखो, फिर ही तभी आप जो है किसी और को प्यार कर पाओगे, ठीक है। इनोसेंस, काफ़ी इनोसेंट पर्सन हो, हो सकता है आपके पर्सन ने आपको झूठ बोला, धोखा दिया, ठीक है, इस वजह से आप लोगों में मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, लेकिन ये पर्सन जो है चेंज होकर आ रहे हैं। इस पर्सन में काफ़ी ज़्यादा मेच्योरिटी मुझे अब दिखाई दे रही है, ठीक है, जेंटल हो चुके हैं। अगर आपके दिल दिमाग में कोई प्रॉब्लम है, किसी चीज़ को लेके आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो, ठीक है, और अपने पर्सन से पूछना चाहते हो, बहुत सारे क्वेश्चन है, तो फ़ोन लगाओ, मैसेज करो, ठीक है। बेटर होगा कि फ़ोन लगाओ, जितना भी दिमाग में आपका क्वेश्चन है वो क्वेश्चन उनसे पूछो, बात क्लियर करो, फ़ोन रख दो, ओके। तो यहाँ पे मैं बस ये बोलना चाहती हूँ कि आपके दिमाग में क्लियरिटी होनी चाहिए। जब तक क्लियरिटी नहीं होगी एक काम भी आप नहीं कर पाओगे, ठीक है। सिर्फ प्यार तो नहीं करना है, लाइफ को चलाने के लिए और भी चीज़ें करनी है, और आपका गोल भी तो होगा ना ज़िंदगी का। तो आपको बस ठीक है साथ रहना है या नहीं रहना है, कम से कम क्लियरिटी होनी चाहिए, आपका दिमाग शांत होना चाहिए, ठीक है। हर चक्र जो है बैलेंस में होना चाहिए। देखो positivity कार्ड कार्ड आया है, जो मैंने बोला वो आपको डेफिनेटली करना है।
आपकी positivity आपको खुद मिल जाएगी, ठीक है। आपको जो है पॉजिटिव, आपके लाइफ में आप दोनों के रिलेशनशिप में positivity आ रही है। हो सकता है आपकी एक बात करने की वजह से सारी चीज़ चेंज हो जाए, positivity. हो सकता है आपके पर्सन डर रहे हो आपकी तरफ आने से, इसलिए वो नहीं कुछ कह पा रहे हैं, लेकिन ये भी चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए। ओके, सो हो सकता है आप जाओगे तो ये पर्सन आपके पास रोएंगे, आपको मनाएंगे, ठीक है, तो आप मान जाओगे। ड्रीमिंग, डेफिनेटली आपका जो भी सपना है वो पूरा होते हुए दिखाई दे रहा है। All right, okay, inner knowing, खुद को जानने की आपको ज़रूरत है। साथ साथ मतलब आपका क्या एम है, आपका क्या गोल है, आप क्या चाहते हो रिलेशनशिप से, कैसी रिलेशनशिप चाहते हो, ये सारी चीज़ें पहले खुद से पूछो, जानो, ठीक है। प्यार क्या होता है, ये सारी चीज़ें खुद से पहले जानो, ठीक है। फिर जो है किसी और के पास जाओ, खुद से पहले प्यार करना सीखो, then आप दूसरे से तो ईजिली कर सकोगे प्यार, ठीक है। एक लास्ट कार्ड हम देख लेते हैं इसके थ्रू। Okay, trust. सो इस बार जो है काफ़ी ज़्यादा आपके पर्सन ट्रस्ट वर्दी बन के आएंगे, तो आप दोनों के बीच में ट्रस्ट होगा रिलेशनशिप में। आप देख रहे हो ये जो मरमेड है वो हैप्पी भी दिखाई दे रही है, तो अच्छा होते हुए यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है मुझे। ओके, सो कुछ कार्ड और लेके हम मैसेज क्लियर कर लेते हैं और ताकि आपको अच्छे से क्लियरिटी मिल सके। ओके, सो मोनोलॉजी मैंने लिया है आपके लिए, क्या मैसेज है, सारे गाइडेंस है आपके लिए। Luck is on your side, आपका जो कुछ भी ड्रीम है, सपना है, वो पूरा होगा, क्योंकि आपके साथ क्या है, व्हील ऑफ फॉर्च्यून, आपका जो भी किस किस्मत है वो चमक चुका है, अच्छा होने वाला है सब कुछ, ठीक है। What do you need to release, आप क्या रिलीज़ करना चाहते हो, ठीक है। आपके दिमाग में क्या चल रहा है, दिमाग में बहुत ज़्यादा निगेटिविटी है आपके, ठीक है, ये मैं देख पा रही हूँ। सो प्लीज़ रिलीज़ का कार्ड आया है, आपको रिलीज़ करना है, रिलीज़ का कार्ड अगेन आया है, और साथ साथ अगर आप रिलीज़ करोगे तो हीलिंग के कार्ड भी दो तीन बार आ चुकी है, positivity का कार्ड आया है, सो आपकी हीलिंग हो जाएगी, ठीक है। सो बस मैं जो बोल रही हूँ उसको, उसके तरफ आप बढ़ो। A time for healing again, देखो कितना ज़्यादा मैसेज रेजोनेट कर रहा है ना। यहाँ पे आप देख रहे हो, यहाँ पे आप देख सकते हो हीलिंग का कार्ड है, then यहाँ पे हीलिंग का कार्ड है, ओके, फिर यहाँ पे भी हीलिंग का कार्ड आपका आया था, you can see here. So इतने ज़्यादा जो है सारे कार्ड्स चीख चीख कर कह रहे हैं, मैसेजेस दे रहे हैं आपको कि आपको जो है हील करना है खुद को, ठीक है। सो बस हीलिंग का मैं आपको मैंने आपको प्रोसेस बता दिया। अपने हार्ट चक्र पे काम कर सकते हो, हार्ट चक्र को बैलेंस करने के लिए। दूसरी चीज़ अगर नहीं करते हो तो ठीक है, दूसरी चीज़ ये कर लो कि आपका आपके दिमाग में जो कुछ भी क्वेश्चन है जाके अपने पर्सन से पूछो, क्लियरिटी लो, आपकी डेफिनेटली उसी वक्त हीलिंग हो जाएगी, ठीक है। और वो जो कुछ भी कहेंगे उसको एक्सेप्ट करना, ठीक है, और बोलना उनको कि बिल्कुल वो सच ही बताया आपको।
ठीक है, हीलिंग हो रही है, आपका सब कुछ अच्छा होते हुए दिखाई दे रहा है। ऐसा दिख रहा है कि आप दोनों के रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा हीलिंग हो रही है, आपका सपना जो है पूरा होने वाला है, बस आपको एक्शन लेना है। यहाँ भी वही चीज़ है कि your dream needs a practical plan, मतलब कि आपको वर्क करना होगा तो आप दोनों का रिलेशनशिप जो है बहुत अच्छा हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे आंसर या क्या है इस क्वेश्चन का, यस, कि आप लोगों की जो है यूनियन होगी या नहीं, या फ्यूचर है या नहीं, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा फ्यूचर है, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा हीलिंग होते हुए दिखाई दे रही है, आप दोनों की हीलिंग होते हुए दिखाई दे रही है, that's why यहाँ पे ये कार्ड आया था। ओके, सो होप कि ऐसा ही हो। कुछ हम कार्ड्स देख लेते हैं ट्रू लव रीडिंग के थ्रू, ताकि और, और भी अच्छे से मैसेजेस क्लियर हो सके। सो, मैंने कार्ड्स निकाल के रखा नहीं था इसलिए वक्त लग रहा है। Okay, so let's check it out, कैसी रहेगी बाउंडिंग जब आप लोग मिल जाओगे तो। वाह, कंपैटिबिलिटी, आपके पर्सन जो है इस बार आपको बहुत अच्छे से टाइम देंगे, साथ साथ आपको मनाएंगे भी, ठीक है, और इंजॉय करेंगे आपकी कंपनी को, हमेशा खुश रहेंगे डेफिनेटली, ये दिखाई दे रहा है। ये जो है आपके पर्सन परफेक्ट पार्टनर है आपके, सो यही पर्सन जो है आपकी तरफ आते हुए दिखाई पड़ रहा है। ओके ओके सेल्फ रिस्पेक्ट, ये पर्सन के लिए और आप दोनों के लिए सेल्फ रिस्पेक्ट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छी बात है। फर्स्ट प्रायोरिटी सेल्फ रिस्पेक्ट होना चाहिए, सेल्फ लव होना चाहिए। ओके, अब जो है आप ये पर्सन जब आपकी लाइफ में आएंगे, जब आपको सारे क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा तो आपके अंदर इनर पीस आएगा, ठीक है, अंदर से आपको जो है शांति मिलेगी, हीलिंग हो जाएगी आपकी। होप कि ऐसा ही हो, और आपकी नहीं आपके पर्सन की भी होगी और आपके रिलेशनशिप की भी होगी, और बॉन्डिंग जो है काफ़ी स्ट्रांग होते हुए दिखाई दे रहा है। आपका जो लोनलीनेस है, अकेले बैठे हुए हो, वो भी ख़त्म होते हुए दिखाई पड़ रहा है। ओके, सो ये देखो कितना अच्छा एंजॉयमेंट वाला कार्ड आया है। You can see here waterfall है जो कि जिसके ऊपर रेनबो है। ये काफ़ी अच्छे सिंबल दे रहे हैं कि आपका रिलेशनशिप काफ़ी ज़्यादा ग्रो करेगा, ग्लो करेगा, साथ साथ फ्लोरिश होगा। ओके, गार्डनर की तरह यहाँ पे गार्डनर का कार्ड है, it means garden की तरह काफ़ी ज़्यादा सुंदर चमकता हुआ दिखाई देगा, और आपका जो रिलेशनशिप है, लव लाइफ है, वो क्या हो जाएगा, बिल्कुल एक गार्डन की तरह सुंदर हो जाएगा, ठीक है। डिम पेरेंटिंग योरसेल्फ, आपको जो है अपने खुद को लव करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, सेल्फ लव। ओके, ये जो है गाइडेंस आपके लिए है। कनेक्शन आप दोनों के बीच बहुत प्यारा कनेक्शन है और आप लोग डेफिनेटली सोलमेट हो, ठीक है। सो, हो सकता है ये जो आप लोगों के बीच में अभी जो बात नहीं हो रही है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन या अलग हो गए हो, कम बात हो रही है, तो इस वक्त आप लोगों की क्या हो रही है, मेच्योरिटी हो रही है, ठीक है, स्पिरिचुअल मेच्योरिटी हो रही है या फिर मेच्योरिटी हो रही है। भगवान ने आप लोगों को अलग किया ताकि जो है आप लोग स्ट्रांग हो सको, स्ट्रांग बन सको और एक दूसरे के लिए मेच्योर बन सको, एक दूसरे की फीलिंग समझ सको और एक दूसरे का आगे चल के अच्छे से साथ दे सको, ठीक है। हो सकता है इसलिए आप लोग जो है अलग हुए हो। इमोशनल फ्रीडम देखो, आगे डेफिनेटली आपको इमोशनल फ्रीडम मिलेगा, कभी ये बात का घबराहट नहीं होगा आपको कि आपके पर्सन आपको छोड़ के चले जाएंगे, ये सारी चीज़ें नहीं होंगी, ठीक है। ये कार्ड हम लेते हैं, गार्डन अगेन आया है, ओके, और कार्ड लेते हैं।
डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन, अगर फीमेल देख रही हूँ मेल के लिए तो मैं डेफिनेटली बताना चाहूँगी कि आपकी जो पर्सन है वो काफ़ी ज़्यादा, मतलब उस पर्सन के पास सब कुछ है, ठीक है, लेकिन वो पर्सन काफ़ी ज़्यादा अकेला फील करते हैं, लो फील करते हैं, ऐसा उनको फील होता है कि कुछ नहीं है मेरे पास, ठीक है, सिर्फ निगेटिविटी इस पर्सन में भरी हुई है, ये चीज़ दिखाई पड़ रहा है। ओके, तो ये पर्सन डेफिनेटली रिस्पेक्ट करती हैं आपके, ठीक है, ये रिस्पेक्ट करने वाले पर्सन है, इस पर्सन का नेचर अच्छा है। सो ये चीज़ें दिखाई पड़ रही है। डिस्टॉर्टेड फेमिनिन, आप भी काफ़ी ज़्यादा जिस तरह से यहाँ पे दिखाई दे रहा है, दोनों की सेम एनर्जी है, डिस्टॉर्टेड मैस्कुलिन डिस्टॉर्टेड फेमिनिन, मतलब दोनों ही दुखी हो एक दूसरे के बिना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप दुखी हो, आपके पर्सन नहीं है, दोनों ही हो, ठीक है। ओके, मैनिफेस्टेशन हो सकता है आपके पर्सन आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि आप उनके लाइफ में वापस आ जाओ, तो हो सकता है इस वीडियो को देखने के बाद आपको, अगर देखो मैं आपको बस ये बोलना चाहूँगी, आप अपने लाइफ में क्लैरिटी चाहते हो, ठीक है, और अच्छी रिलेशनशिप चाहते हो, तो आपको जो है अपने पर्सन से डेफिनेटली बात करना होगा। ये ईगो वाली चीज़ प्यार में तो कभी होनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। ओके, स्पिरिचुअल मैच्योरिटी, मैंने बोला कि आप लोगों की मैच्योरिटी होगी, एक साथ होगी, ठीक है, क्योंकि सोलमेट हो, आप देख रहे हो सोलमेट एक साथ है, इस it means कि आप दोनों की हो सकता है इस वक्त मैच्योरिटी हो रही है। ये जो आप लोग अलग हो तो ये आप लोगों का मैच्योरिटी का टाइम है। हो सकता है आप समझ नहीं पा रहे हो, लेकिन ये इस दौरान आप लोगों की मैच्योरिटी हो रही है, ठीक है। सो कमिटमेंट, डरे हुए भी हो आप बिल्कुल, लेकिन कमिटमेंट है जो डेफिनेटली इस पर्सन से आपको मिलेगा इस टाइम, ठीक है। क्रिएटिविटी, अब हम छोड़ते हैं, ये सारे कार्ड्स देख लिए, तो ये सारे कार्ड्स काफ़ी अच्छे मैसेज दे दिए कि जो है कमिटमेंट इस पर्सन से मिलेगा और आगे चल के आपका लाइफ जो है एक साथ मुझे दिखाई दे रहा है, मैरिड लाइफ, ठीक है। इस क्रिएटिविटी कार्ड से पता चलता है ये पर्सन जो है अपना हंड्रेड परसेंट देंगे, कमिटमेंट, फुल कमिटमेंट देंगे। और इस पर्सन से ये भी दिख रहा है कि हो सकता है ये शादी का कमिटमेंट दे, नाइन्टी नाइन परसेंट चांसेस है, और ये आपके साथ ही टाइम स्पेंड करना चाहेंगे, क्योंकि चाहेंगे, देखेंगे कि जिस पर्सन के साथ मेरी स्पिरिचुअल मैच्योरिटी हुई, जो मेरा सोलमेट है, बिल्कुल मुझे उसके साथ रहना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें हैं और ये सारे मैसेजेस आए हैं। तो आपका जो क्वेश्चन है कि आप लोगों की रीयूनियन हो पाएगी या नहीं, आप लोगों का फ्यूचर एक साथ है या नहीं, तो बिल्कुल है। बस यहाँ पे जो ज़रूरत है, गाइडेंस है, वो ये है कि आप लोगों को एक्शन लेना है, ठीक है। अगर रीडिंग अच्छा लगे तो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो, मैंने Gmail insta दे रखा है। सो बस मैं आपको यही कहना चाहूँगी फिर से कि अपने हर चक्र पे थोड़ा सा वर्क करो, काम करो, ठीक है। अगर नहीं हो पाता तो कम से कम मैनिफेस्टेशन करना शुरू करो, पूरे दिल से करना है। ये मैनिफेस्टेशन तभी पूरा होता है जब आप पूरे दिल से मांगते हो तभी, ठीक है। और अच्छे से रहना है, शांत रहना है, और जितना भी क्वेश्चन आपके दिमाग में, तो मैंने बताया कि आपको क्या करना है। अगर आपको क्लियरिटी चाहिए तो आप बात कर सकते हो, ओके। सो यहाँ पे जो है आपकी रीडिंग ख़त्म होती है। सो तब तक के लिए bye bye and take care.